Hello friends, मेरा नाम है मेहुल शर्मा और आपका स्वागत है मेरी इस नई वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों आज हम करने वाले financial literacy का लेसन 3, जिसका नाम है digitization of financial transaction, Ponzi schemes and online fraud. शुरू करने से पहले अगर आप पहली बार आए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। दोस्तों इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि जो हमारी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन हो रही है उसका डिजिटलाइजेशन कैसे हो चुका है। यानी अब हम कैशलेस बैंकिंग करते हैं, हमें बैंक जाने की जरूरत नहीं है, किसी को पैसे देने होते तो हमें फिजिकल कैश देने की जरूरत नहीं है। तो उसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं और साथ ही साथ जानेंगे कि पॉन्जी स्कीम्स क्या होती हैं और ऑनलाइन फ्रॉड क्या होता है और उससे कैसे बचा जाता है। अब देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे डिजिटाइजेशन ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन। यानी अगर हमें फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन कोई भी करनी है तो उसका डिजिटाइजेशन हो चुका है, यानी हमें बैंक जाने की कोई भी जरूरत नहीं है ना, घर बैठे ही कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो यही जानने वाले कि आखिर ये हुआ कैसे। तो देखिए, सबसे पहला जो इसका कारण है वो है कैशलेस बैंकिंग। तो देखिए, इस मामले में जो हमारी सरकार है, इंडियन गवर्नमेंट का काफी ज्यादा इसको प्रमोट करने में हिस्सा रहा है। जैसे उन्होंने UPI लाए है ना, डिजिटलाइजेशन करा है ना, लोगों के अकाउंट खुलवाए हैं, है ना। इसके कारण क्या हुआ है, कैशलेस बैंकिंग को काफी ज्यादा प्रमोशन मिला है। और साथ ही साथ गवर्नमेंट ने जो कॉस्ट होता है ट्रांजेक्शन करने पे जो कॉस्ट लगता है उसको भी कम कर दिया है, क्योंकि पहले ज्यादा लगता था। और जो रिस्क होता है उसको भी बिल्कुल जीरो कर दिया है ना। ऑनलाइन फ्रॉड में भी अब कमी आई है। और साथ ही साथ अब कैश को हैंडल करना भी आसान हो गया। अब आप देख सकते हैं, अब आपको जब भी पहले क्या होता था, पासबुक मिलती थी, उस पर आपको प्रिंट करवाना पड़ता था ATM से कि पता करने के लिए बैंक में कितने पैसे हैं, कितने खर्च हो गए, कितने बचे हैं। अब आप क्या कर सकते हैं, पेटीएम से तुरंत देख सकते हैं, कोई भी ऐप डाउनलोड करके आप उसमें अपने अकाउंट को चेक कर सकते हैं कितना बैलेंस है, कितने खर्च हो गए, है ना। अब आपको इतनी दूर जाने की जरूरत नहीं है, ना बैंक जाने की ना ATM जाने की, घर बैठे आप पैसे निकाल सकते हैं। और साथ ही साथ बैंक से आपको डेबिट कार्ड मिलता है, क्रेडिट कार्ड मिलता है। अब बार बार आपको ATM जाने की जरूरत नहीं है, सीधा अपने कार्ड स्वाइप कर दिया किसी भी दुकान पे और पेमेंट हो जाएगी। और देखिए, कुछ ऐसे फोन भी होते हैं, बटन वाले जो फोन होते हैं ना, जो नॉन स्मार्टफोन होते हैं, आप उससे भी पेमेंट दे सकते हैं ना, USSD की मदद से। उसमें मतलब क्या होता है कि एक नंबर होता है, उसको डायल करना होता है, फिर जिसको भी पेमेंट करना होता है उसका नाम डाल देते हैं, फोन नंबर डाल देते हैं, है ना, जो भी उसका यूजर आईडी होता है, फिर जितनी पेमेंट डालनी होती है वो डाल दीजिए और कर दीजिए। तो बटन वाले फोन से भी पेमेंट हो जाती है। और QR code तो आपको पता ही है, हर दुकान पे QR code लगाइए, वहां पे आप स्कैन कीजिए और तुरंत पेमेंट कर दीजिए। अब देखिए, अगला होता है ई बैंकिंग। ई बैंकिंग का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग, यानी एक टाइप का वर्चुअल बैंक जिसमें आपको कोई भी अगर बैंकिंग फैसिलिटी लेनी है तो आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं है, आप बैंक की फैसिलिटी घर बैठे ही ले सकते हैं। अगर आपको कोई भी बैंक से रिलेटेड कोई भी ट्रांजेक्शन करना है, जैसे बैंक में अगर पैसे निकलवाने हैं आपको, है ना, तो आप क्या कर सकते हैं, फोन से डायरेक्ट निकाल सकते हैं, अपने कंप्यूटर से निकाल सकते हैं, कोई भी किसी को भी भेज सकते हैं या दूसरे बैंक में शिफ्ट कर सकते हैं अपने पैसे को। और आपको घर बैठे ही बैंकिंग की कई सारी फैसिलिटीज मिल जाती हैं, जैसे मोबाइल बैंकिंग हो गया, ECS हो गया, स्मार्ट कार्ड हो गया, इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर जिसे शॉर्ट में EFTs भी बोला जाता है, टेलीफोन बैंकिंग हो गया और साथ ही साथ होम बैंकिंग हो गया। और जो ECS है ना, इसकी फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस। तो इसका इस्तेमाल जब किया जाता है जब आपको कोई EMI भरनी है तो आपको बार बार ना पेमेंट करने की जरूरत नहीं है, आप ऑटोमेटिक उसमें क्या होता है कि आपके बैंक से पैसे कट जाएंगे और EMI आपकी भर जाएगी। या फिर आपको सैलरी मिल जाए तो आपको ऑटोमेटिक सैलरी मिल जाएगी, आपकी पेंशन आ रही है तो आपको ऑटोमेटिक तरीके से पेंशन आ जाएगी, आपको मतलब बार बार बैंक से कांटेक्ट करने की जरूरत नहीं है। तो ये एक टाइप की ऐसी सर्विस है। अब चलिए हम देख लेते हैं कि नेट बैंकिंग के क्या क्या फीचर्स हैं और नेट बैंकिंग और ई बैंकिंग एक ही होती है। तो देखिए इसका जो पहला फायदा वो होता है check the account statement online. आप घर बैठे जो वो आप देख सकते हैं कितने पैसे निकले आपके बैंक से, आपने कितने खर्च कर दिए, आपके बैंक में कितना बैलेंस है, वो सब आप घर बैठे ही चेक कर सकते हैं ना। जो भी स्टेटमेंट आपकी जो आती है वो आप ईमेल पे ही मंगा सकते हैं बैंक की तरफ से। और आप फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, है ना। आप FD खुलवा सकते हैं बैंक में घर बैठे ही। आपके जो भी बिल्स हो गए, चाहे वो पानी का बिल हो गया, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, वो आप घर बैठे ही पेमेंट कर सकते हैं उनकी। और आप किसी भी दुकान से कोई भी सामान लेते हैं, कोई भी मर्चेंट हो गया ना, तो आप मर्चेंट पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप फंड को ट्रांसफर कर सकते हैं, किसी को भी दूसरे को, अपने दोस्त को दे सकते हैं या अपने बैंक से किसी दूसरे बैंक में दे सकते हैं। और अगर आपको चेकबुक चाहिए तो आप उसका घर बैठे ही ऑर्डर डाल सकते हैं फोन से, और आपके घर पे जो डिलीवरी बॉय है वो चेकबुक दे के जाएगा। और आप घर बैठे ही जो जनरल इंश्योरेंस होता है उसको ले सकते हैं। और मोबाइल का रिचार्ज वगैरह या फिर आपके घर में जो टीवी वगैरह उसका रिचार्ज करवाना है तो आप वो सब घर बैठे ही कर सकते हैं। तो ये कई सारे फायदे होते हैं नेट बैंकिंग के। अगला होता है RTGS। इसकी फुल फॉर्म होती है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। तो ये एक टाइप की ऐसी फैसिलिटी होती है जो बैंक के द्वारा प्रोवाइड की जाती है। इसकी मदद से आप अपने फंड्स को एक बैंक से दूसरे बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आपको अपने दोस्त को कोई अमाउंट भेजना है, आप अपने बैंक में जाएंगे, बैंक को एक आपको फॉर्म देगा RTGS का, आप उसमें पूरी इंफॉर्मेशन लिख देंगे और आपको कितने पैसे ट्रांसफर करने हैं अपने दोस्त को वो सब लिख देंगे। तो बैंक क्या करेगा, आपके जो दोस्त का बैंक अकाउंट है उसको पैसे भेज देगा। और देखिए ये जो प्रोसेस है ना, इसको इससे इस्तेमाल किया जाता है अगर जो अमाउंट है वो काफी ज्यादा बड़ी है, 1-2 करोड़ आपको भेजना है, आप पेटीएम से तो भेज नहीं पाएंगे इतने पैसे, तो इसलिए बैंक आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करवाता है। और ये बैंक टू बैंक होता है, है ना, जो मतलब ट्रांजेक्शन होती है बैंक के बीच में रहती है। और जो सेंट्रल बैंक होता है ये ना नजर रखता है इनकी जो भी ट्रांजेक्शन हो रही है, बैंक टू बैंक जो ट्रांजेक्शन हो रही है उसमें नजर रखता है और ये सुपरविजन करता है। तो ये एक टाइप की ऐसी फैसिलिटी जो बैंक के द्वारा आपको प्रोवाइड की जाती है, आप बैंक में जाके सिक्योरली कोई भी पेमेंट कर सकते हैं। सेम ऐसे ही है जैसे आप पेटीएम से किसी दूसरे के पेटीएम में पैसे भेजते हैं ना, वैसे ही है। वैसे ही आप बैंक में जाएंगे, बैंक आपको फॉर्म देगा, फॉर्म भरेंगे, फिर आपके अकाउंट से दूसरे के अकाउंट में पैसे चले जाएंगे, है ना। और ये वन टाइम होता है, एक बार जब पैसे चले जाते हैं तो आप दोबारा से पैसे मंगा नहीं सकते, आप रिवर्स नहीं कर सकते। रिवर्स तभी होगा जब अपने दोस्त को कॉल करके बोलेंगे कि भाई पैसे भेज दे।
है ना। जब वैसे रिवर्स होगा वैसे रिवर्स नहीं होगा। अगला होता है NEFT। इसकी फुल फॉर्म होती है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। तो ये भी ना RTGS की तरह सिमिलर होता है। इसमें भी आपको बैंक में जाना होता है और उनको बोलना होता है कि भाई मुझे अपने दोस्त को ना पैसे भेजने हैं, तो आपको क्या देना पड़ेगा, अपने दोस्त के बैंक का जो IFSC code होता है वो देना पड़ेगा, अकाउंट होल्डर का नेम वगैरह, अकाउंट का नंबर, ब्रांच की डिटेल्स देनी पड़ेंगी। तो बैंक क्या करेगा, आपकी रिक्वेस्ट पे पैसे ट्रांसफर कर देगा। लेकिन इसमें आपसे कोई फॉर्म वगैरह नहीं भरवाया जाएगा। उस वाले में फॉर्म भरवाया जाता है क्योंकि उसमें कोई बड़ी अमाउंट ट्रांसफर करनी होती है, लेकिन इसमें आप कोई छोटी अमाउंट भी ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन बस डिपेंड ये करता है कि जो बैंक है ना वो आपसे चार्जेस वगैरह ले सकता है पैसे ट्रांसफर करने की, क्योंकि ये सिक्योर होता है, वो बिल्कुल बैंक टू बैंक होता है, इसमें बीच में कोई भी फ्रॉड वगैरह नहीं हो सकता, इसलिए बैंक आपसे कुछ फीस चार्ज कर सकता है अपनी पॉलिसी के हिसाब से। तो इसकी मदद से आप ना पूरे नेशन में, आप पूरे देश में किसी को भी पैसे भेज सकते हैं, बस उसकी डिटेल्स आपको देनी पड़ेंगी, तो बैंक आपके पैसे बैंक अकाउंट से काट के उसके में ट्रांसफर कर देगा। अगला होता है IMPS, immediate payment system. अब देखिए एक टाइप की ऐसी सर्विस होती है जो बैंक के द्वारा प्रोवाइड की जाती है। इसमें क्या होता है, जैसे आप पेटीएम की ऐप डाउनलोड करते हैं और उससे तुरंत अपने दोस्त को पैसे भेज देते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, आपको कोई ऐप डालने की जरूरत नहीं है। जो आपके बैंक होता है ना वो उसकी खुद की ऐप होती है, जैसे कि SBI की योनो SBI app होती है, ऐसी हर बैंक की खुद की ना एक ऐप होती है। तो उसको ऐप को अंदर ही ना ये सर्विस होती है IMPS वाली। इससे आप क्या कर सकते हैं, अपने दोस्त को तुरंत पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके पास जैसे मैसेज आएगा उस पर लिखा होगा कि आपके पैसे इतने मतलब ऐड हो चुके हैं आपके अकाउंट में, ऐसी मैसेज आ जाएगा, उसको डायरेक्ट पैसे चले जाएंगे, है ना। ये भी एक सेकंड का प्रोसेस होता है, जैसे पेटीएम में होता है वैसे ही सिमिलर होता है, बस उसमें आपको कोई भी फालतू ऐप डालने की जरूरत नहीं है, पेटीएम, गूगल पे ये सब डालने की जरूरत नहीं है। आपको बस अपने बैंक की ऐप डालनी है, वहाँ पे आप बैंकिंग सर्विस ले सकते हैं और साथ ही साथ इस फैसिलिटीज का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला होता है ATM। इसकी फुल फॉर्म होती है ऑटोमेटेड टेलर मशीन, जिसको एनी टाइम मनी के नाम से भी जाना जाता है, यानी हर समय पैसा ही पैसा। तो इसका तो यूज आपको पता ही है, आपको अपना कार्ड जो होता है डेबिट कार्ड इसके अंदर डालना होता है, फिर अपनी डिटेल्स वगैरह डालनी होती है, पिन डालना होता है, फिर ये आपकी मतलब जांच पड़ताल करेगा और आपको पैसे दे देगा। अगला होता है डेबिट और क्रेडिट कार्ड। अब देखिए जो डेबिट कार्ड होता है ये आपको बैंक की तरफ से दिया जाता है और आप इसकी मदद से ATM से पैसे निकाल सकते हैं। और जो पैसे आपको मिलते हैं ना, यह आपके अकाउंट से मिलते हैं, आपकी जो सेविंग अकाउंट है उसमें जो आपने पैसे सेव कर रखे हैं उसमें से ये पैसे कटते हैं। और अगर आपके जो पैसे होते हैं सेविंग अकाउंट में खत्म हो जाते हैं तो फिर ये जो ATM होता है आपको पैसे नहीं देता, फिर आप जो डेबिट कार्ड है वो आपके किसी इस्तेमाल का नहीं है अगर आपके अकाउंट में पैसे नहीं है तो। लेकिन वहीं अगर हम क्रेडिट कार्ड की बात करें तो ये जो बैंक होता है ये आपको देता है ताकि आप इससे ना कोई भी मनचाही जो तुरंत पेमेंट आप कर सकते हैं। अगर आपके पास आज पैसे नहीं है और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं। इसका जो पैसा होता है वो बैंक अपनी तरफ से देता है, इसमें जो आपका पैसा होता है वो नहीं होता, इसमें बैंक का पैसा होता है। आपको कोई भी अगर आज मान लीजिए आपको फोन खरीदना है, आपके पास पैसे नहीं है, तो आप क्रेडिट कार्ड से फोन खरीद सकते हैं। जो पैसे आप देंगे वो बैंक के होते हैं और बाद में आप पैसे जो है वो बैंक को दे सकते हैं। लेकिन इसमें एक चीज का खतरा होता है, अगर आपने पैसे नहीं दिए टाइम पर तो बैंक आप पे जो हैवी इंटरेस्ट लगा सकता है, फिर आपको वो इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। तो ये दोनों में अंतर होता है। तो डेबिट कार्ड आपको बैंक देता है, क्रेडिट कार्ड भी आपको बैंक देता है, लेकिन जो डेबिट कार्ड है उससे बस आपके अकाउंट से पैसे कटेंगे, क्रेडिट कार्ड में बैंक अपनी तरफ से देता है, फिर बाद में आपको बैंक को देने होते हैं। अब देखिए क्रेडिट कार्ड के फायदे भी है और नुकसान भी है। नुकसान तो ये है अगर आप टाइम पे नहीं दे पाए तो आपको इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, और फायदा ये है कि अगर आपने टाइम पे पैसे दे दिए तो आपका जो क्रेडिट स्कोर है ना वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है। इसकी वजह से क्या होता है कि बैंक आपको फिर भविष्य में काफी जल्दी लोन प्रोवाइड करवा सकता है। और देखिए अब मैं आपको एक भविष्य के सलाह दे रहा हूँ, अगर आप जब भी क्रेडिट कार्ड खरीदते हैं तो उस बैंक से कभी मत लीजिए जिसमें आपका अकाउंट खुला हुआ है। मान लीजिए अगर आपने SBI में अपना अकाउंट खुलवाया है तो उसका कभी भी क्रेडिट कार्ड मत लीजिएगा, क्योंकि हर बार ऐसा होता है कि मान लीजिए आपके साथ कोई फ्रॉड हो गया, आपके पैसे किसी और ने यूज कर लिए, तो बैंक क्या करेगा कि आपके सेविंग अकाउंट में से पैसे काट लेगा, है ना। तो जब भी आप क्रेडिट कार्ड लीजिए, मान लीजिए SBI में आपका अकाउंट खुला है तो आप पंजाब नेशनल बैंक का क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। तो मतलब आपको जिसमें आपका अकाउंट है उसका क्रेडिट कार्ड नहीं लेना। अगला है ऐप बेस्ड पेमेंट सिस्टम। तो इसमें क्या होता है कि कई सारी ऐपें होती हैं, जैसे गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, फोन पे हो गया। तो ये जितनी भी जो ऐप होती है इसके माध्यम से आप पेमेंट करते हैं, है ना। अब इसका एक बार इमेज में देखिए और इससे आसानी से समझ आएगा आपको। तो देखिए यहाँ पे क्या है, कस्टमर है, है ना। कस्टमर ने कोई सामान लिया है, फिर वो अपने फोन से अपनी इंफॉर्मेशन डालेगा, पिन विन डालेगा, तो ये फोन क्या करेगा, फिर जो आपकी जो डिटेल है वो पेमेंट गेटवे में डालेगा। फिर जो पेमेंट गेटवे वो आपको बैंक को मैसेज करेगा, फिर बैंक से क्या करेंगे, आपका जो पैसा है वो कट जाएगा, फिर बैंक से जो पेमेंट गेटवे है उसको रिस्पॉन्स जाएगा, फिर ये जो पेमेंट गेटवे है तो यह जो पैसा होता है वो मर्चेंट के अकाउंट में भेज देगा, फिर वहां से रिस्पॉन्स आएगा कि पैसा जो पैसा है वो पहुंच चुका है। फिर ये वापस जाएगा यहाँ पे पेमेंट गेटवे के पास रिस्पॉन्स, फिर जो रिस्पॉन्स है मोबाइल को देगा, फिर आपको पता चल जाएगा कि पेमेंट हो चुका है। और वहीं पे जब ये पैसा जाएगा मर्चेंट के अकाउंट में तो उसके पास भी मैसेज आ जाएगा। तो देखा जाए तो कितना लंबा प्रोसेस है, और जब आप पेमेंट करते हैं तो चुटकियों में हो जाता है, एक सेकंड भी नहीं लगता। अगला होता है UPI। इसकी फुल फॉर्म होती है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। तो जो UPI है इसको NPCI के द्वारा लाया गया था। इसकी फुल फॉर्म थी National Payment Corporation of India. तो जो NPCI है इसी के द्वारा UPI को लाया गया था with the collaboration of RBI और IBA। RBI मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और IBA है इंडियन बैंक एसोसिएशन। तो इनके कोलैबोरेशन की मदद से NPCI UPI को लाई थी। तो ये काफी ज्यादा रेवोल्यूशनरी स्टेप था और आप आज के समय पे जानते ही हैं करोड़ों मतलब UPI transaction होती है आज के समय पे, है ना। और आसानी से आप किसी को भी पैसे भेज सकते हैं उसके मोबाइल नंबर और उसके जो उसकी यूजर आईडी है यानी जो उसकी UPI ID है उसके माध्यम से आप किसी को भी आसानी से पेमेंट कर सकते हैं। इसमें आपका एक 4 डिजिट का जो पिन कोड होता है जिसे UPI pin कहा जाता है, वो जो अकाउंट होल्डर होता है अपने मन से खुद बनाता है ना, उस मतलब वो डालेगा, यूपीआई आईडी डालेगा, फिर कोड डालेगा और पेमेंट डायरेक्ट हो जाएगी। तो देखिए इसमें जो यूपीआई आईडी होती है ना वो सिमिलर होती है डेबिट कार्ड की तरह। डेबिट कार्ड को क्या करते हैं आप, उसकी जो मशीन होती है उस पर स्वाइप करते हैं पेमेंट हो जाती है। वैसे ही जिसको भी आपको पेमेंट करनी है उसकी यूपीआई आईडी ले लीजिए, उसका मतलब जितने पैसे डालने हैं वो डाल दीजिए, पिन डाल दीजिए, पेमेंट हो जाएगी। अगला होता है डिजिटल वॉलेट। अब देखिए जो डिजिटल वॉलेट होता है एक टाइप का आपका इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट की तरह ही होता है। जैसे आप अपनी पॉकेट में पर्स रखते हैं ना, वैसे आपको एक डिजिटल वॉलेट मिलता है किसी भी ऐप के माध्यम से। कोई पेटीएम हो सकता है, गूगल पे हो सकता है, पेल हो सकता है और फोन पे हो सकता है। तो ये आपको एक डिजिटल वॉलेट प्रोवाइड करवाते हैं। उसमें आप अपना पैसा पहले ही स्टोर करके रख सकते हैं, फिर आप उसका जहाँ चाहे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी दुकानदार को देना है, कोई बिल भरना है बिजली का, या फिर किसी को पेमेंट करनी है, तो आप उस मतलब वॉलेट में से पैसे दे सकते हैं। तो जो डिजिटल वॉलेट होता है वो आपके पैसे को इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर करके रखता है। अब देखिए इसका एक फायदा ये है कि मान लीजिए आपका मतलब जो महीने का खर्चा है 1000 रुपए, तो आप पहले ही अपने जो आपका सेविंग अकाउंट है उसमें से 1000 रुपए आप अपने वॉलेट में स्टोर करके रख सकते हैं। अब इससे क्या होगा कि बार बार आपको ना अपने अकाउंट में से पैसे नहीं निकालने पड़ेंगे, क्योंकि आपको पता है कि जो सेविंग अकाउंट होता है उसमें आपको इंटरेस्ट मिलता है ना, जितना टाइम आप स्टोर करेंगे उतना आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो अगर आप बार बार निकालेंगे तो आपको इंटरेस्ट वगैरह नहीं मिलेगा। तो आपका जितना भी खर्चा है उसको पहले से ही आप अपने वॉलेट में निकाल के रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपको आपकी जो वो है इंटरेस्ट भी आपको मिलेगा और साथ ही साथ आपको पैसे भी निकालने की जरूरत नहीं है बार बार बैंक से, है ना। आप अपने वॉलेट में पहले स्टोर करके रख सकते हैं और जहां मर्जी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगला होता है पॉन्जी स्कीम। तो देखिए पॉन्जी स्कीम वो स्कीम होती है जिसमें फ्रॉड होता है, है ना। आपको ऐसी स्कीमों से बचना है। तो देखिए आपको पता कैसे चलेगा कि कौन सी पॉन्जी स्कीम है। ये ऐसी टाइप की स्कीम होती है जिसमें स्कैम होता है। इसमें क्या वादा किया जाता है कि हम आपको हाई इंटरेस्ट देंगे और इसमें लो रिस्क होगा बिल्कुल भी, है ना। इसमें कई ऐसी ऐसी इसमें पॉलिसी आपको बताई जाएंगी जिसमें आपको लगेगा कि इसमें तो बिल्कुल भी रिस्क नहीं है और इसमें आपको बहुत ज्यादा इंटरेस्ट भी मिल सकता है, 12%, 14%, 16%, 20% तक का भी इंटरेस्ट मिल सकता है। ऐसे ऐसे आपको ये लुभावने ऑफर देते हैं और अपने जाल में फंसा लेते हैं। इनका जो मेन मकसद होता है वो क्या होता है कि आपसे पैसे ले सके वो, और ये क्या करते हैं आपको कहेंगे कि हम आपको इतना इंटरेस्ट देंगे और बस ये आपको कागजी मतलब उस पे कागज पे दिखाएंगे कि आपको इतने पैसे मिलने वाले, इतने पैसे मिलने वाले हैं, और फिर एंड में पता चलता है कि आपको कोई भी पैसे नहीं मिलने वाले हैं, ये कंपनी आपसे पैसे लेगी और भाग जाएगी। जैसे आपने वो देखा होगा ना हेरी फेरी, उसमें जो लक्ष्मी चिट फंड थी वो क्या करती है, उससे पैसे लेती है और भाग जाती है। वैसे ही इसमें भी आपके साथ होता है। तो आपको ऐसी स्कीम से बिल्कुल बचना होता है जिसमें 21 दिन में पैसा डबल हो जाता है। तो देखिए जो स्कीम है ये काम कैसे करती है, इसमें ना कांस्टेंट फ्लो होता है न्यू मनी का। इसमें क्या होगा, एक बंदा जोड़ा, कोई भी इन्वेस्टर लिया, उससे पैसे लिया, अब वहीं पे दूसरा बंदा जोड़ा, उससे पैसे लिया और पहले बंदे को कह दिया कि आपको इतने पैसे मिलने वाले हैं और थोड़े से उसके पैसे ऐड भी कर दिए जाते हैं। फिर तीसरा बंदा जोड़ा, फिर दूसरे बंदे को दिखा दिए जाते हैं, फिर चौथे को जोड़ा, फिर जो तीसरा बंदा है उसको दिखा दी जाती है कि आपको इतना इंटरेस्ट मिलने वाला है।
है ना, ऐसे ऐसे जोड़ते जाते हैं। और बाई चांस जब जो नया मेंबर है वो जुड़ने से मना कर देता है और फिर कोई भी कस्टमर नहीं मिलता, तो ऐसे में क्या होता है कि जो पूरा जो स्कीम होती है ये कोलैप्स कर जाती है, जो बाकी का जो जितना भी पैसा होता है ये कंपनी लेके भाग जाती है और जो वहाँ के जो इन्वेस्टर है उनका नुकसान हो जाता है। अब देखिए आपको ना कुछ फीचर्स बताए गए हैं पॉन्जी स्कीम के। अगर आपको ये पता चल जाता है कि पॉन्जी स्कीम होती कौन सी, तो आप भविष्य में कभी ये पॉलिसी वगैरह नहीं लेंगे। तो देखिए कभी भी इस पॉलिसी से बचिए जिसमें आपको हाई रिटर्न्स मिल रहे हो और इसमें रिस्क बिल्कुल कम हो, तो ऐसी पॉलिसी से बचिए, है ना। ऐसी दुनिया में कोई भी पॉलिसी नहीं है जो आपको हाई इंटरेस्ट दे सके, वो भी बिना रिस्क के। और इसमें देखिए जो पॉलिसी होती है इसमें मतलब लिखा क्या है और ये आपसे कितने पैसे ले रही है, और मतलब इसमें कंटिन्यूस फ्लो हो रहा है पैसों का, ये भी आपको जांचना है पॉलिसी में। और मतलब इसमें कितने इन्वेस्टर जो है वो डायरेक्ट पैसे जमा करते जा रहे हैं, उसका भी आपको पता लगाना है। अगर बहुत सारे लोग डायरेक्ट पैसे लगाए जा रहे हैं तो इसका मतलब इसमें कुछ लफड़ा है। ऐसी जो स्कीम होती है ना, आपसे ना बार बार पैसे मांगती जाएंगी। आपने एक बार दे दिया, फिर आपसे मांगेंगी, फिर आपसे मांगेंगी, कहेंगी कि आपको और मतलब पैसे मिल सकते हैं, हाई रिटर्न मिल सकता है, फिर आपसे और पैसे मांगेंगी। तो अगर आपसे कोई भी पॉलिसी बार बार पैसे मांग रही है तो ऐसी पॉलिसी से बचिए। और देखिए जब भी आप किसी भी पॉलिसी में इन्वेस्ट करते हैं तो सबसे पहले पता कर लीजिए कि जो भी कंपनी है या जो भी आपको पॉलिसी बेच रही है, क्या वो जो सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन है यानी SEC है उसमें रजिस्टर है कि नहीं। और देखिए जब भी आपको पॉन्जी स्कीम बताई जाती है तो उसका जो आपको कागज वगैरह दिखाए जाएंगे तो उसमें ना काफी ज्यादा सीक्रेट छुपे होते हैं, कोई भी हिडन लाइन छुपी हो सकती है या फिर कभी छोटे छोटे अक्षरों में कुछ लिखा हो सकता है, तो उनको जरूर पढ़िए क्योंकि उसी में घपलेबाजी छुपी हुई होती है। और काफी ना मतलब बड़ा कॉन्ट्रैक्ट होगा जिसमें कॉम्प्लेक्सिटी ज्यादा होगी, मतलब उसमें कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स वर्ड होंगे जो आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आएंगे। तो ऐसी पॉलिसी से आपको बचना है आपको बिल्कुल, या फिर जो लॉयर वगैरह होती है या फिर कोई सीए वगैरह होता है उससे पहले जो पॉलिसी है उसको दिखा लेना है कि इसमें बताइए कि बिल्कुल सही है कि नहीं। अगर देखिए जो क्लाइंट होता है वो आपको बिल्कुल भी जो पेपर वर्क होता है वो दिखाने से मना कर देता है या फिर वो आपको बिल्कुल फॉल्स डॉक्यूमेंट शो करता है, तो ऐसे में आप उस पॉलिसी में बिल्कुल भी इन्वेस्ट ना कीजिए और आप पुलिस कंप्लेन भी कर सकते हैं। और जब भी आप पॉलिसी लेना तो आपको बिल्कुल उसका डॉक्यूमेंट देखने और उसकी वेरिफिकेशन भी करवानी है। और अगर देखिए अगर आपने किसी भी स्कीम में पैसा लिया है और अगर आपको वो पैसा वापस चाहिए और उसमें आपको डिफिकल्टी फेस हो रही है, अगर वो जो क्लाइंट है वो टाल रहा है कि अब आपको हम 1 महीने बाद देंगे या 6 महीने बाद देंगे या अब अभी पैसा नहीं निकलवा सकते, तो इसका मतलब क्या है कि पॉलिसी में घपला है और वो एक पॉन्जी स्कीम है, तो आप इसकी कंप्लेन कर सकते हैं। तो ये कुछ फीचर होते हैं पॉन्जी स्कीम से जो आपको पहले ही जब लेंगे आप पॉलिसी तो पता कर लीजिएगा और फिर आप ऐसी पॉलिसी में बिल्कुल भी इन्वेस्ट मत कीजिएगा। अब अगला होता है ऑनलाइन फ्रॉड। तो ऑनलाइन फ्रॉड में आपकी पर्सनल डिटेल्स को निकाला जाता है, आपका बैंक अकाउंट का नंबर क्या है, IFSC code क्या है, या आपका डेबिट कार्ड का नंबर क्या है, उसके पीछे जो 3 डिजिट का नंबर लिखा होता है वो क्या है, या उसकी एक्सपायरी डेट क्या क्या है।
अगर देखिए, अगर जो आपका डेबिट कार्ड है उसका अगर नंबर पता चल गया, पीछे का जो 3 डिजिट का नंबर लिखा होता है और उसकी जो एक्सपायरी डेट लिखी होती है, अगर ये 3 चीज पता चल जाती है तो कोई भी आपके बैंक से पैसे गायब कर सकता है। तो अपने डेबिट कार्ड को बिल्कुल छुपा कर रखिए और किसी को भी उसका नंबर वगैरह शेयर मत कीजिएगा। और आपको ईमेल पे भी कई सारे ऐसे फ्रॉड मैसेज आ सकते हैं या फिर मैसेज आ सकते हैं जिसपे कहा जाएगा लिंक पे क्लिक कीजिए, तो लिंक पे क्लिक मत कीजिएगा, आपकी इन्फॉर्मेशन ट्रांसफर हो जाएंगी। और ऑनलाइन फ्रॉड में ना फिशिंग की जाती है। फिशिंग में क्या होता है कि जो आइडेंटिटी है उसकी चोरी की जाती है। और साथ ही साथ ऐसी ना कोई सारी ऑक्शन साइट होती है जैसे कि ईबे हो गया, इसमें क्या होता है कि जो आइडेंटिटी है ना उसको बेचा जाता है। आप कई सारी मोबाइल में ऐप डाउनलोड करते हैं ना, कोई चाइनीज ऐप होती है, कुछ दूसरे विदेश की ऐप होती है, तो ये आपकी इंफॉर्मेशन ले लेती हैं और फिर उसको ऑक्शन में बेच देती हैं और फिर उनको ना पैसे मिल जाते हैं आपकी इंफॉर्मेशन बेचने के। अब देखिए ऑनलाइन फ्रॉड के कितने टाइप होते हैं। सबसे पहला टाइप होता है फिशिंग, एक टाइप से मच्छी को पकड़ना। तो इसमें क्या होता है कि जो इंडिविजुअल होता है उसकी जो डिटेल्स होती हैं, जो सेंसिटिव डिटेल्स होती है, सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती है, उसको पता लगाया जाता है। आपने जामतारा की मूवी देखी होगी, इसमें कॉल लगाया जाता है और बोला जाता है कि आपको लॉटरी लग गई है, आपको पैसे भेजने पड़ेंगे और आपकी इंफॉर्मेशन ले ली जाती है। या फिर ऐसा कॉल आता है कि आपका जो कार्ड है वो एक्सपायर हो रहा है, उसको रिन्यू करवाने के लिए आपकी इंफॉर्मेशन चाहिए रहेगी। तो ऐसे टाइप के लोग क्या करते हैं, फिशिंग करते हैं और जो इसमें फंस जाता है एक टाइप से मच्छी उन्होंने पकड़ ली है ना। तो ये फिशिंग में ये किया जाता है कि रैंडमली किसी को भी कॉल लगाया जाता है और उससे डिटेल्स को निकलवाया जाता है। तो अगर आपको इससे बचना है तो आपको अपने कंप्यूटर वगैरह में स्पाईवेयर को डालना पड़ेगा। जैसे एंटीवायरस होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है, वैसे एक स्पाई वायरस भी होता है, है ना, जो कंप्यूटर के अंदर आपको इंस्टॉल करवाना होता है। उससे आपको पता चल जाता है कि कौन से मतलब जो आपको इन्फॉर्मेशन आ रही है, कोई भी मैसेज आ रहा है, कोई भी ईमेल पे मैसेज आ रहा है, तो वो फ्रॉड है या फिर सही है, है ना। जैसे आप अपने फोन में ट्रू कॉलर को डाउनलोड करके रखते हैं, उससे आपको पता चल जाता है जो कॉल आ रही है वो फ्रॉड है या नहीं है, है ना। वैसे कंप्यूटर के लिए भी स्पाईवेयर आता है। और जब भी आप कोई भी विंडो खोलते हैं, कोई भी वेबसाइट सर्च करते हैं, तो आपको कोई बहुत सारी ना पॉपअप विंडोज आती होंगी ना, जो अपने आप ही खुल जाती हैं। तो बिल्कुल भी आपको उन विंडो पे क्लिक नहीं करना है किसी भी चीज पे, क्योंकि वो फ्रॉड की वेबसाइट होती है, है ना। आप किसी भी चीज पे क्लिक कर दोगे और आपकी इन्फॉर्मेशन चली जाएंगी। अगला होता है क्रेडिट कार्ड क्लोनिंग और स्कीमिंग। इसमें ना आपके क्रेडिट कार्ड की जो इन्फॉर्मेशन है उसको निकाली जाती है और जो एक क्रेडिट कार्ड होता है, मतलब एक तरीके का जो नॉर्मल कार्ड होता है, उस पर इस इंफॉर्मेशन को प्रिंट कर दिया जाता है। एक तरीके से ना आपका जो क्रेडिट कार्ड है उसका एक क्लोन बना दिया जाता है, फिर उसी कार्ड का इस्तेमाल करके ना आपका ऊपर बिल बना दिया जाता है। और ये होता कैसे कि आप किसी भी शॉप में जाएंगे, उनके पास एक मशीन होगी, उसी के पीछे ना एक और छोटी सी मशीन लगी रहती है जिसमें आपकी सारी इंफॉर्मेशन कैच हो जाती है। अब जैसे उस पर कार्ड स्वाइप करेंगे, आपकी कार्ड की इंफॉर्मेशन उसके अंदर चली जाती है और फिर उस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके एक नया कार्ड बना लिया जाता है, फिर उस कार्ड का इस्तेमाल किया जाता है, फिर आपके ऊपर बिल फाड़ा जाता है। यहाँ तक कि अगर आप उस मशीन पे पिन भी डालते हैं ना, उस पिन को भी पढ़ लिया जाता है। अब ये जो चीज है ना आपके साथ कहीं भी हो सकती है। आप किसी गैस स्टेशन पे पेट्रोल वगैरह भरवा रहे हैं वहां पे हो सकता है, किसी एटीएम में आप पैसे निकालने गए वहां पे भी आपने देखा होगा एटीएम पे छोटा सा कैमरा लगा होता है जिसमें आप कार्ड घुसाते हैं ना, उसकी मशीन पे ऊपर भी एक और मशीन लगी रहती है। या फिर किसी भी रिटेल स्टोर पे जो POS machine होती है, छोटी सी मशीन होती है जिसपे आप कार्ड स्वाइप करते हैं तो उस पर ये सारी चीजें मतलब ये जो क्रेडिट कार्ड क्लोनिंग है की जा सकती है। तो देखिए इससे बचा कैसे जा सकता है? क्लोनिंग से तो बचा नहीं जा सकता, लेकिन बाई चांस अगर आपके क्रेडिट कार्ड से किसी और ने पैसे निकाल लिए हैं तो आपको तुरंत बैंक में बता देना चाहिए, क्योंकि क्या होता है कि अगर आप नहीं बताएंगे तो बैंक जो है आपके सेविंग अकाउंट में से पैसे काट लेगा, है ना। तो आपको तुरंत अपने बैंक को बताना है और इसकी कंप्लेन करनी है। और देखिए अगर मतलब बैंक कहता है कि आपको पैसे देने पड़ेंगे, भले ही आपने निकाले हो चाहे ना निकालने हो, तो आप उनकी कंप्लेन कर सकते हैं आरबीआई में। आरबीआई की जो गाइडलाइन है उसके अनुसार जो बैंक है अगर उसको आप सही समय पे इंफॉर्मेशन दे देते हैं कि आपके साथ फ्रॉड हुआ है, तो जो बैंक है वो आपसे पैसे नहीं ले सकता। तो जैसे ही आपके साथ कोई भी फ्रॉड होता है आपको तुरंत अपने बैंक में इंफॉर्मेशन दे देनी है ताकि बाद में आपसे पैसे ना मांगे जाएं। और देखिए जो POS machine है ना उसकी फुल फॉर्म होती है पॉइंट ऑफ सेलिंग मशीन। अब देखिए इन ऑनलाइन फ्रॉड से कैसे आप बच सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया कि सबसे पहले अगर आपके साथ फ्रॉड हो जाए तो सबसे पहले आपको बैंक में अपने इन्फॉर्म कर देना है। अगला होता है नो the scam. अब आपके साथ अगर भविष्य में स्कैम ना हो तो सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि जो स्कैम है वो होता कैसे है। तो देखिए फिशिंग होती है, स्पूफिंग होती है और पॉपअप फ्रॉड होता है, है ना। वेबसाइट पे पॉपअप आता है, उस पर आप क्लिक कर देते हो तो आपके साथ फ्रॉड हो जाता है। इसमें क्या होता है, मेनली आपकी जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है उसको ऑब्टेन किया जाता है। तो एक तो ये जो इंफॉर्मेशन है ये वाला स्कैम हो गया। दूसरा होता है ट्रोजन हॉर्स। तो इसमें क्या होता है, आपके कंप्यूटर में एक टाइप का ऐसा वायरस छोड़ दिया जाता है जो आपकी सारी एक्टिविटी को रिकॉर्ड करता है। अगर मान लीजिए आपने कंप्यूटर के माध्यम से कोई पेमेंट करी है, अगर उसके अंदर कोई वायरस है, है ना, तो वो क्या करेगा, आपकी जो पेमेंट की सारी डिटेल्स है उसको रिकॉर्ड कर लेगा और जो भी हैकर है उसको पता चल जाएगा कि आपकी क्या इंफॉर्मेशन है ना। फिर वो उसका इस्तेमाल कर सकता है अपने फायदे के लिए। फिर आपको क्या हो सकता है कि आपको ईमेल पे लिंक आ सकती है, किसी वेबसाइट पे पॉपअप विंडो आ सकती है, उससे भी आपको कोई भी लिंक पे अगर आप क्लिक कर देते हैं तो एक तरह से वायरस जो है आपके लैपटॉप में डाउनलोड हो जाता है। फिर आप लैपटॉप से कोई भी पेमेंट वगैरह करेंगे या फिर कोई भी जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको सेव करेंगे तो हैकर को वो सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगला जो स्कैम होता है वो होता है काउंटरफेट वेबसाइट से। अब देखिए आपने सुना होगा कि जब भी आप किसी वेबसाइट पर जाते हैं तो वो कहते हैं कि सिर्फ उसी वेबसाइट पर जाइए जिसके आगे HPPT लिखा हुआ है ना, उसके ऊपर HPPT मतलब वो एक मतलब सिक्योर वेबसाइट है ना। तो उसका ये मेनली आपको URL check करना होता है। तो देखिए आप URL को चेक कैसे कर सकते हैं। अगर आप किसी भी वेबसाइट पर हैं तो उसका आपको URL copy करना है और ऐसी कई सारी ना वेबसाइट है जिससे आप चेक कर सकते हैं, उस पर आपको URL को कॉपी कर देना है। अगर वो URL खुल जाता है तो उसका मतलब जो वो वेबसाइट है वो सेफ है। अगर उसमें एरर आ जाता है या फिर कोई भी मतलब इनकरेक्शन आता है या फिर जो एरर आता है ना 404 करके, इसका मतलब वो जो URL है उसमें कोई दिक्कत है। और आप कुछ और जो स्टेप्स है वो ले सकते हैं ताकि आपके साथ फ्रॉड ना हो सके। तो आप अपने लैपटॉप में एक्टिवेट कर सकते हैं पॉपअप विंडो ब्लॉकर को। ये क्या करेगा कि आपके जो भी फालतू जो पॉपअप आते रहते हैं विंडो पे वो नहीं आएंगे। अगले अपने कंप्यूटर को ना स्कैन करते रहिए स्पाईवेयर से। स्पाईवेयर एक टाइप का सॉफ्टवेयर है जो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा अपने कंप्यूटर में और उससे अपने कंप्यूटर को चेक चेक करते रहिए, है ना, स्कैन करवाते रहिए ताकि पता चल जाए कि कोई स्कैम तो नहीं हो रहा। और किसी भी अननोन सोर्स से कोई भी चीज डाउनलोड मत कीजिए। और अगला है अपने कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम को और जो इसका इंटरनेट ब्राउजर है उसको सेफ रखिए और अपने पासवर्ड को सीक्रेट रखिए, है ना। उस पर अगर आप कहीं भी किसी फाइल में या फोल्डर में कोई भी पासवर्ड या कोई भी इंफॉर्मेशन डालने तो उस पर पासवर्ड लगा कर रखिए। तो ये कुछ तरीके हैं ऑनलाइन फ्रॉड से बचने के लिए। तो यहीं पे ये चैप्टर फिनिश होता है। तो अगर आपको सब कुछ समझ आ गया तो कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दीजिए। आपको अगर इसकी PDF चाहिए तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपको इसकी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।